हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कमल जोशी। दोस्तों, आज बात करेंगे कि किस तरीके से neutral को हम जांच सकते हैं टेस्टर के थ्रू। मीन्स अगर हमको कोई टेस्टर दे दिया जाए और neutral की, neutral भी हमें चेक करना है, जैसे कि आमतौर पर अगर हम देखें, चाहे फैक्ट्री हो या घर हो, सभी जगह पर जो लाइन सप्लाई है उसको तो हम जांच सकते हैं टेस्टर के थ्रू, लेकिन neutral को हम, हमें जांचना है तो एक मल्टीमीटर की हमें ज़रूरत पड़ती है और टेस्टर से जो पॉसिबल नहीं होता है। तो टेस्टर से किस तरीके से जांचेंगे उसके ऊपर मैं ये वीडियो बनाया हुआ हूँ। ये एक एक्सपेरिमेंटल वीडियो है। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, अभी यहाँ पर मैं लाइट थोड़ा ऑफ करता हूँ तो उससे आपको एलईडी ग्लो करती हुई दिखाई देगी। ये देखिए, तो यहाँ पर लाइन की सप्लाई को चेक करने के लिए इस तरीके से हम पीछे से हाथ रखते हैं और लाइन सप्लाई हमें पता चल जाती है कि इस वायर में, इस सॉकेट में यहाँ पर लाइन की सप्लाई कनेक्ट की हुई है। इसी तरीके से अगर neutral की सप्लाई हमें चेक करनी है तो इस टेस्टर के थ्रू नॉर्मल कंडीशन में हम नहीं चेक कर सकते। ये देखिए, इस तरीके से हमें कुछ भी पता नहीं चलेगा। अगर हमारा कहीं वायर ब्रेक भी है तो हमें पता नहीं चलेगा। तो बेसिकली इलेक्ट्रिकल की फील्ड में ऐसा हमें देखने को मिलता है कि neutral की वायर हमारी मिसिंग होती है या फिर कहीं ब्रेक हो जाती है और हमारा लोड नहीं चलता है, तो हम खोजते रहते हैं। तो उससे हमें इस चीज़ को पता करने के लिए मल्टीमीटर की ज़रूरत होती है। तो अगर आप, आप मल्टीमीटर अपने हर समय अपने पास रख नहीं सकते हैं तो उसे चेक करने के लिए आप इस टेस्टर से भी आप इजीली चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने एक वायर लिया है जिसे मैंने neutral के साथ कनेक्ट किया है। अब इस वायर को मैं क्या करूँगा, जहाँ पर हम लोग पीछे से फिंगर से या फिर हाथ से दबाते हैं पीछे मेटेलिक पार्ट को टेस्टर के, वहाँ पर मैं इसे टच करूँगा। तो जैसे ही मैं इसे टच करूँगा तो इसे neutral मिलेगा, टेस्टर को neutral मिलेगा। तो टेस्टर को neutral मिलने की वजह से ये इसका जो अंदर टेस्टर का नियॉन बल्ब है वो भी ग्लो करेगा। तो दोस्तों करके देखते हैं। ये थोड़ा सा इलेक्ट्रिकल के फील्ड में अगर आप काम करते हैं तो थोड़ा सा इलेक्ट्रिकल रिलेटेड जो काम रहते हैं वो थोड़ा इस तरीके से रिस्की रहते हैं, लेकिन आप इसे आसानी से कर सकते हैं, ऐसा कोई रिस्क वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से ये ग्लो करेगा और बहुत ज़्यादा ग्लो करेगा। जैसे अगर आप हाथ से टच करते हैं, देखिए ये थोड़ा हल्का ग्लो कर रहा है, लेकिन आप neutral के साथ पूरा कनेक्ट करेंगे तो ये पूरा ग्लो करेगा, क्योंकि हमारे बॉडी में भी कुछ रेजिस्टेंस होता है जिसकी वजह से ये थोड़ा कम करंट पास होता है। लेकिन आप neutral के साथ अगर कनेक्ट करेंगे तो neutral क्या है, टोटली हमारा अर्थ रहता है। तो neutral जो ट्रांसफार्मर से हमारा neutral रहता है वो टोटली अर्थ होने की वजह से वो पूरा पूरा neutral हमें मिलता है टेस्टर को। तो इस तरीके से हम लोग चेक कर सकते हैं दोस्तों कि किस तरीके से neutral हम आसानी से इसे एनालाइज कर सकें। तो neutral हम लोग यहाँ पर इस तरीके से वायर लेके कर सकते हैं विदाउट मल्टीमीटर। तो दोस्तों कहीं पर भी आपको प्रॉब्लम मिले ट्रबल शूटिंग रिलेटेड या फिर कोई भी इस तरीके की प्रॉब्लम्स अगर आपको फेस करनी पड़ती है जहाँ पर neutral मिसिंग है, तो इस तरीके से आप टेस्टर लगा के चेक कर सकते हैं और इजीली बहुत ही सस्ता जुगाड़ है, आपको मल्टीमीटर की ज़रूरत नहीं है और इस तरीके से आपका आ, आपको चेक करने पर मिल जाएगा। तो दोस्तों धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए और इस तरीके की एक्सपेरिमेंटल वीडियोस मैं बनाता रहता हूँ। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।